अब आपको सीधा ने चलते हैं तेलंगाना के जोहिराबाद जोहाँ पर प्र्यांका गांदी सभा को समूदित कर रही है सो नहीं जाते खापी के तब तक आप सो नहीं सकती आप आराम नहीं कर सकती सच बात है कि नहीं तो महिंगाई का समना कौन करता है बोट सबसे जादा जो महिंगाई का है किस पे होता है महिलाओं पे होता है बेहनों पे होता है गैस के सिलिंडर के दाम जब बढ़ जाते हैं तो किस पे किसको दिक्कत आती है आपको दिक्कत आती है आप खर में सब को खिला देंगी लेकिन खुद भूखी रहेंगी अगर कोई ऐसी समझ से आए सच बात है कि नहीं सच है ना तो आप समाज का पूरा बोज उठाती हो सारी महिलाओं की यही कहानी है चाहे बड़े घर की हो चाहे गरीब घर की हो यही होता है समाज का बोज महिलाओं उठाती है और समाज महिलाओं को मदद नहीं करता तो इसलिए एक उमीद होती है सरकारों से कि कम से कम सरकार मदद कर लेगी मेंगाई से थोड़ी सी राहत मिल जाएगी गैस सिलिंडर के दान थोड़ी कम हो जाएगे कोई ऐसी स्कीम आएगी जिसे महिलाओं को भी आगे बढ़ाया जाए और आप ही अपने पैरों पिखड़े हो पाएं आप भी कुछ कमा पाएं आपको भी रोज़गा मेने लेकिनिस सरकार ने ये सब आपको कुछ नहीं दिया दर्मी भूाटर निकाला उससे आपकी जमीने जबत होई आपको जमीने नहीं मिली तो जहां जहां आप देखें जो वादे आप से किये गए थे वो एक के बाद एक वो वादे तोड़े गए तेलेंगाना के लिए आप सब ने अंदोलन किया तेलेंगाना अगर बना तो यहां के नौजवानों के बलेदानों से बना यहां के किसानों यहां की बेहनों के बलेदान से मना तो आज अगर तेरेंगाना देश और दुनिया में जाना जाता है तो इसलिए जाना जाता है कि यहां की जन्ता ने अपना खून पसीना बहा कर इस प्रदेश को बनाया है तो यह जमीन आपकी है इस जमीन में आपका खून आपका पसीना मिला हुआ है इस जमीन की हिफाज़त इस धर्दी की हिफाज़त कौन करेगा आपको इसकी हिफाज़त करनी पड़ीगी दस सालों से जो सरकार आप देख रहे हो जितनी भी आपकी उमीदे थी जिदले भी आपके सपने थे एक एक करके चूर चूर किये गए हैं इस सरकार के द्वारा इस सरकार ने आपको नकारा क्या हुआ केसिया जी ने अपने परिवार के एक एक सदस्यों को मंत्री बना दिया बनाया की नहीं तो केसी आजी के परिवार के सदस्यों को तो जॉब मिल गया उनको महल मिल गए बड़े बड़े घर बनाए ये हद हो गई है कि पूरे देश में ये एक पहला प्रदेश होगा जिसकी सरकार एक फार्म हाउस से चल रही है जानते हैं आप आपकी सरकार भी जान से चल ली चाहिए वहाँ से नहीं चल रही है तो क्या हो गया है B.R.S. के नेता आलस में पढ़ गए है आलसी हो गए हैं और भरस्ट हो गए हैं तो अब आपको देखाना पड़ेगा आपको एक भरस्ट और आलसी सरकार चाहिए या आपको एक ऐसी संकार चाहिए जो दिन रात आपके लिए काम करके दिखाए कॉक्रेस चाहिए बाई बाई केसियार बाई बाई केसियार बाई बाई केसियार बाई बाई केसियार तो केसियार को बदाना है माल पूच चाहिए हाँ तो देखिए, कॉंग्रेस के बार में इस बात आपको समझनी जरूरी है, कॉंग्रेस मार्मा गांदी, इंद्रा गांदी, जवाला नेरू, दालबादु शास्त्री जी की पार्टी है, कॉंग्रेस सोनियमा की पार्टी है, कॉंग्रेस के कड़ कड़ में, कॉंग्रेस के कड़ कर्ण में सेवा लिखा है कॉंग्रेस का एक-एक नेता एक-एक खर करता एक-एक पता दिकाली जानता है कि इस देश में जन्ता से बड़ा कोई नहीं है क्योंकिंगेस में उसके जगे नहीं है का-एक पूंग्रेस ज और में 24 घंटे काम करके आपको दिखायेगी